नमस्कार मैं सर्फाज आलम और इस समय मौझूद हैं सिबान के परताप पूर में और अभी से कुछ दिर में राज़त की परत्यासी हेना शाब नमांकन करने के लिए निकलेंगी और आप देख रहे हैं पर ढोल तासे के साथ उनका प्रतब स्वागत के जा रहा हैं उनका निक प्राइब से नमनेशन करने जा रहे हैं और तेजस्वी जी आज प्रोग्राम भी है और बहुत अच्छे कंडिशन में हम लोग चुनाओ जीत रहे हैं भारी बहुमत से और सारे लोग सारे समवदाई के लोग हम लोगे साथ है किया लग रहा है इस नामाखण की परतफ़िया में कितने लोग जूटेंगे और उहां पर धोरोगाराय में कितने लोग टोटल कम से कम डेर से दो लग आदमी होगे होगे कम से कम जहाँ तक हम लोग का अंदाज अभी तक चल्डी तो आप देख रहा हैं इन से बात हुरी थी हमारी अब फिर अब बहने जा रही हैए हमारी जिला में विकास होने जा रहा है तो आप देख सकते हैं अब 2 सुपादिया जी हमारे साथ है और भी काफी सारे कारकता हैं आजये इसा बात कर लेते हैं जी अमरद Sharpahhand D f और हर कोई चाराय की नमायंकन की पर्तिक्रिया में सामील हो और आईए और भी काफी लोग हैं इन से बात करते हैं जैसा कि हर धर्म के हर जाती के लोग यहां पर आए हुए हैं और सभी लोग हैना साब के समर्थान में उतना जी बताइए देखिए मैं बवलू जी बोल रहा अभी हैं मुसल्मान का वहां कुछ नहीं वहां सब बच्चे पढ़ रहे हैं यहां पर इंचेडियम जितने बन रहे हैं जितने भी सरकारी बिल्डिंग शावदिन साब ने बनवाया हैं वो सब पूट रहे हैं उसको यह लोग मैंटें नहीं कर पा रहे हैं तो विकास क्या क लेकिन एक बार जन्ता को मौका देना चाहिए हेना साथ को लेकिन निकल चुकी हैं जी आप देख सकते कारी सारा उस्साय समट्टों को में क्या कुछ देना उस्सा की जहां तक बात है तो जैसी बात है कि सिवान जिला के सभी हमारे नागरिकों को हमारे नमांकन में आने के लिए बहुत-बहुत शुकू दिया और मैं चाहती हूं कि सार हमारे युवा और जितने भी हमारे बड़े बुजरूग हैं सभी लोग सैयम से दरोगा राय कॉलेज में पहुचें मैं नमांकन करके वहीं पहुचूंगी वहीं सभा होगा जी जैसा कि आप सुन लेते हैं अभी नमांकन करने के लिए यहाँ पे हैना साफ प्रतापूर से निकल चुकी हैं और अब से थोड़े ही दिर में वह दरोगा राय कॉलेज में सारे समर्थों को भी शमूदित करेंगी और वहां पर तिजस्वी यादों जी भी आ रहे हैं